Hello students, आज हम लोग UPSC की त्यारी कैसे करते हैं, इसके बारें पढ़ेंगे. Students को UPSC की त्यारी करने में कई तरह की dilemma होती है, कई सरे decisions लेने पढ़ते हैं, और अगर ये decision गलत हो जाए, तो students को UPSC crack करना बहुत हैं मुश्किल हो जाएगा. जैसे गलतिया कहा होती है, जैसे students को कई बार language को opt करने में गलतिया हो जाती है, फिर कहां गलतिया होती है, उनको कई बार optional के selection में गलतिया हो जाती है, अगर आपको ये गलतिया हो गई, optional आपने एक select कर लिया, और उसके बाद पता चला कि this optional doesn't suit me, तब क्या करेंगे आप, में चला गया होगा, तो आप को नए option लेना पड़ेगा, और फिर आप एक तरह से थोड़े पीछे हो जाएंगे, तो सुरुवात में ही ये गलतिया ना हो, इसके लिए आज में आपको guidance करने वाला हूँ, तो हम लोग आज पढ़ेंगे क्या, हम लोग पढ़ेंगे कि UPSC Civil Services examination का scheme क्या है, पहले हम लोग ये पढ़ लेंगे, फिर क्या, फिर मैं बताऊंगा कि आपको कितने समय पहले आपको preparation शुरू करना चाहिए, ये भी confusion का एक subject है, होता क्या है, आप toppers के interview पढ़ेंगे और वो बोलेंगे मैंने तो 6 मिन त्यारी की और मैं top हो गया, तो आप अग बड़ा एक sock लगने वाला है, तो आप उनकी बातों में ना जाए, क्योंकि बहुत सारे factors होते हैं, जिसके कारण से कोई 6 महिना या साल भर में ही top कर जाए, family backgrounds होते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि सब के family backgrounds वैसे ही हो, फिर हम बात करेंगे कि optional को कैसे decide करें, मैं ये नहीं करूंगा कि कौन सा आप optional चुने, और यहां पर ये एक ऐसा area है, जहां पर आपको coaching institute actually misguide कर सकते हैं, तिक मैं ये नहीं बताऊंगा कि optional कौन सा चुने, मैं ये बताऊंगा कि optional decide करते समय किस किस बात को ध्यान में रखना चाहिए, तिक फिर मैं बताऊंगा कि किस language को opt करें, यहां भी मैं advice दोंगा, अगर English medium के student है, तो फिर nothing to suggest, English medium में चाहिए, अगर Hindi medium वाले है, या original language वाले है, तो फिर उनके लिए थोड़ा सा matter करता है, ये एक dilemma है उनके लिए, next, pre पहले पढ़ूं, फिर उसके बाद main पढ़ूं होता है, प्री ही नहीं निकला तो, pre पढ़ ले प्री के बाद main पढ़ूंगा, main पहले पढ़ लो, बाद में pre पढ़ू, ये भी dilemma है, चर्चा करूंगा, फिर चर्चा करूंगा कि क्या coaching करना चरूरी है, तो इस बारे में भी हम लोग detail में बात करेंगे, फिर क्या है, और भी dilemma है, कि क्या मैं, क्या मैं, UPSC के साथ, BPSC, JPS या फिर राजस्थान, ये सब भी exam दू, dilemma है, क्या मैं job करूं, join कर लो, job छोड़ दू, yes, it is dilemma, फिर घर में रह के करूं, या कहीं, दिल्ली चले जाओं, किसी coaching shoot में जा करके, मैं वहाँ पे रहूं, तो ये भी एक dilemma है, ठीक, तो इस तरह के कई सारे जो है, वो dilemma आप फिस कर करते है, डेली लाइफ में, जब आप UPSC का preparation करते है, तो, फिर क्या है, फिर मैं study के कुछ guidance दूँगा, कि आप को, अगर आप त्यारी कर रहे है, तो किस तरीका से पढ़े, कितने घंडे पढ़े, पढ़ेने का style क्या होना चाहिए, जिससे कि आप को सुधा हो, त्यारी करन मैंने UPSC के examination का scheme लिख दिया है, age limit for general 21 to 32 years, और जो attempt मिलेंगे, maximum of 6 attempts मिलेंगे, और OBC 3 year relaxation in age, और attempt 9 मिलते है, और SCHT के लिए age relaxation 5 years, और attempt की कोई limit नहीं होती, तो this is our age limit, आप attempt भी देख लिजिए, आप ये देख करके, चलिए मैं पहले general के हिसाब से बात कर रहा हूँ, अगर 6 attempts आपके पास में है, तो attempt आप बरबाद मत कीजिए, कभी भी ये सोच करके, preliminary exam में मत बैठिए, कि मैं तो question देखने जा रहा हूँ, question online बहुत available है, UPSC के website आप question देख लिजिए, केवल question देखने के लिए attempt भरबाद मत कीजिए, next, आप जब exam देएंगे, तो यहाँ पर आपको एक जो prelim exam होता है, मैंने यहाँ तक लिखा होगा है, prelim exam, prelim exam में आपको एक GS1 होगा, और एक होगा GS2, GS2 is called CSAT, Civil Services Aptitude Test, इसमें आपको 80 questions होंगे, 2.5 marks के ह Each, और आपको यह qualifying paper है, मैं assume करता हूँ, कि अगर आपने इस paper की अच्छी त्यारी की है, और आपका IQ एक general ठीक ठाक है, तो यह paper आप cross कर लेंगे, क्योंकि जब इस paper की आप त्यारी करेंगे, तो language पर आपका अच्छा खासा command आ जाएगा, इसके language वाले जो portion है, आप असानी से solve कर लेंगे, और जो mental ability की होती है, वो भी मैं assume कर रहा हूँ, कि आप solve कर लेंगे, अगर आपको लगता है, इसमें doubt हो रहा है, तो फिर आप previous year questions इसके solve कर जाएए, इसके बारे में और मैं आगे बात नहीं करूँगा, मेरा जो focus होगा, वो GS paper ही होगा, तो और उसके आपको questions कहां से रहेंगे, आपको history से question रहेंगे, geography से question रहेंगे, आपको polity से question रहेंगे, economics से रहेंगे, economics, फिर आपको रहेंगे world history, नाम के लिए world history, world history and current affairs, current affairs, science and tech, science and tech. तो ये एक general मैंने बताया कि ये इन subjects से questions आपको मिलेंगे मैं एकिक करके subject wise आपको guide करूँगा कि किस subject के लिए कैसे पढ़ा जाए या किस subject को छोड़ दिया जाए तो ये आपको मैं बताऊंगा अब ध्यान रिखिएगा subjects काफी सारे पढ़ने है लेकिन cut-off जो है it is between always between 50 to 60 percent 60 percent से उपर cut-off ये पिसिके जाते नहीं है और 50 percent से 39 तक जा सकता है बट 50 to 60 percent जाते है negative marking होती है negative marking होती है that is one third one third तो मैं ये भी आपको guide करूँगा कि इस paper को कैसे attempt करे ताकि chances pre में qualify करने के बढ़े जाए मैं guide करूँगा इस subject के बारे में बात करूँगा पहले आगे बढ़ करके फिर वापस आता हूँ आप अगर इसको qualify कर लेते है तो फिर लेकिन ध्यान रखिएगा result around 3 percent ही होते है इसमें तो कोई ऐसा kick walk नहीं है अरे प्रिलिम है प्रिलिम है मैं तो पास कर जाओंगा यह जो है आपके लिए बहुत खतरनाक साबित होगा pre के लिए मेहनत करना पड़ता है आगे बात करता हूँ अगर आप qualify कर गए first stage को पार कर गए yes you have potential अगर आप clause कर गए है मतलब आप समझ लीजिए कि आपको IS बनने के potential है नहीं भी किये कुछ गलतिया रह गई होंगी अगरी बार आपको try करना चाहिए तो languages Indian language का एक paper होगा और English का एक paper होगा यह जो papers है यह qualifying papers है इस आपके merit में यह काम नहीं आने वाले तो यह जो होगे आप 25% अगर marks ले आते है 25% 300 के होते है यह दोनों paper तो आप फिर यह अगर इसमें अगर आप qualify कर जाते है तो फिर इन paper के basis पे आपका merit बनेगा आपको English paper में कोई परिशानी नहीं होने चाहिए इसलिए क्योंकि जब अभी आप UPC के त्यारी करेंगे आप भले ही Indian languages से आप कर रहे हो लेकिन आपको बहुत सरे materials ऐसे हैं जो केवल English में ही मिलते हैं तो धीरे धीरे करके आपका English improve हो जाएगा और मैं उमीद करूँगा कि इस paper में आप नहीं भसेंगे इस paper में अगर आपको डर लगता है तो previous year के question solve कर जाएगा ज़्यादा time इसमें बरवाद करना ठीक नहीं है आगे essay का paper होगा ये सारे के सारे जो paper होंगे ये 250 marks के होंगे तो 250 marks के essay फिर क्या GS1 तो GS1 में आपको history और geography रहेंगे GS2 GS2 में governance related issue रहेंगे GS3 इसमें science, tech and economy रहेगा GS4 ethics and integrity रहेगा तो ये जो चारो paper है इनको GSE बोलते है ये वाले जो paper है ये थोड़ा अलग है it is ethics तो बात ये है कि आपने जो कुछ यहाँ पर पढ़ा यहाँ पर आपको mcq question दिये गए थे लेकिन यहाँ पर आपको सब कुछ लिखना पड़ेगा तो इसका मतलब है कि language पर आपके command बहुत अच्छी होनी चाहिए इन papers को attempt करने के लिए आगे आपको optional एक select करना पड़ेगा जिसको दो paper होंगे तो 250 marks each दो paper एक optional दो paper 250 each यह जो मैंने red color से यह भी रहा हुआ है यह सब आप जो paper होते है 250 into 7 आप देख लीज़े 7 250 into 7 तो हो जाते है 1750 1750 marks का आपका means होगा और इसमें आप अगर 50% भी ले आते है तो बहुत अच्छा marks है 50% फिर आपको उसके बाद interview होगा 275 marks का और आप दोनों को मिला करके इन दोनों को मिला करके आपका merit बनेगा तो यह सारा का सारा scheme है अब मैं एक एक करके आगे बाते deal करता हूँ तो अब हम लोग preparation के mode पर आते हैं आप ने फैसला कर लिया है कि आप UPC exam में appear होंगे the best time to start prepare is two year in advance जितना पहले तयारी सुरू करेंगे उतनी ही आपको future में सुधा होगी मैंने minimum time frame बताया दो साल पहले तयारी करना सुरू कर दीजिए आपको यहां पर आप misguide हो सकते है आप coaching institute में जाएंगे आपको बताया जाएगा कि एक साल में preparation हो जाएगी आपको बताया जाएगा आप Toppers का interview पढ़ेंगे Toppers आपको बता देंगे कि मैंने 6 महीने में exam clear किया है अब ये बाते सच है या गलत है थोड़ा सामय discussion कर लेता हूँ कभी कभी ऐसा कहा जाता है कि मैंने 6 महीने में exam clear कर लिया इसलिए कहा जाता है ताकि हमारे आस पास एक aura create हो लोग सोचे कि क्या दिमाग है तो अगर इस purpose से कोई आपको बताता है तो he or see is misguiding लेकिन एक बात और भी मैं कहूंगा कि कई लोग सही में exceptional होते हैं और अगर ओ exceptional है तो फिर हो सकता है छे मेने और आठ मेने में exam को clear कर लिये हो लेकिन बात यह उठता है कि दुनिया में इतने exceptional लोग इतने हैं तो आप अपने आपको एक general student मान करके आप decision लीजिए और आप जितना हो सके पहले त्यारी करना शुरू कर दिजिए यह कहां पर और भी मुद्दा है कि कुछ लोगों का 6 मेने साल भर में कैसे clear हो जाता है क्योंकि उनकी मम्मी IAS है उनके father IAS है उनके खांदान में ही सारे के सारे educated लोग है और actually वो तो बचपन से ही वो UPSC का त्यारी के mode में चले गए थे के त्यारी करना सुरू किये तो already वो बहुत कुछ जान चुके थे लेकिन मैं ऐसा इसम करता हूँ कि आपने अपना खुद ही decision लिया है कि आप UPSC की त्यारी करेंगे तो आप बहतर होगा कि आप थोड़ा time पहले ही त्यारी सुरू कर दीजिए तो अब क्या तरहे त्यारी सुरू करना है त्यारी को सुरू करना है तो start कहां से करें बहुत अच्छा होगा कि आप NCRT की जो books है 7 to 10 अभी मैं 7 to 10 बोल रहा हूँ 7 to 10 जो भी GS related जो subject सबको मिल रहे है history, geography, economics इस तरह के जो भी subject मिल रहे है वो आप पहले पढ़ लेजे बहुत अच्छी तरह से पढ़ लेजे आपको आगे मैं जो बताऊंगा वहाँ पर वो help करेगा इनको बहुत अच्छी तरह से पढ़ लेजे अगर इन subject से question नहीं भी आते है इन books से question नहीं भी आते है तो भी आपके concept clear होंगे के books है history, geography, economics, polity ये सारे के सारे books आप read कर जाहिए आपको यहाँ पर ये मैंने अलग इसलिए बताया क्योंकि आपको science के books आपको 11 और 12 के नहीं read करने पढ़ते पढ़ते आपको notes जरूर बनाने चाहिए ये notes आपको preliminary exam में काफी काम आएंगे notes आप उसमें जो facts हैं उन facts को बाहर निकाल लेजिए तो कि आप last में जब revision करेंगे तो आप सारे के सारे books को नहीं पढ़ पाएंगे और question इतने detail में आते है कि आपने 2 साल पहले या एक साल पहले या 6 मीने पहले जो पढ़ा था उस समय तो आपको याद था उस particular time में आप solve कर सकते थे लेकिन आप examination के time में आप solve नहीं कर पाएंगे बहुत ही detail में question आते है तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आपके पास एक handy notes हो जो आपको revision purpose में help करे ताकि वो knowledge जो पढ़ते समय जिस chapter को पढ़ रहे है और जितना आप जानते थे last में भी उसी knowledge के साथ आप जा सके मैं कहे रहा हूँ कि बात समझिएगा important point मैं बता रहा हूँ कि आपने preparation शुरू किया एक साल बीत गए और यहाँ दूसरे साल में इस point पे आपका exam है आप यहाँ से पढ़ते पढ़ते जा रहे थे सब कुछ अच्छा पढ़ रहे थे इस point पे यहाँ पर जब आप पढ़े थे जो कुछ जीर साल पहले वो आपको इस point पे अच्छी तरह से नहीं याद रहेगा सब कुछ हेजी हो चुका होगा तो आपके लिए बहुत जरूरी है कि अंतिम दू महीने मैं बहुत emphasis के साथ बात बोल रहा हूँ मैं चाह रहा हूँ कि इस बात को आप अच्छी तरह से नूट कर ले इस बात को इगनूर न करे मैं बहुत कुछ बताऊंगा जिसमें आप अपने situation के साथ से उसको modify कर लीजिएगा लेकिन प्लीज इसको modify मत कीजिएगा ये दो महीने आपके revision के है इसमें नया कुछ भी नहीं पढ़ना है नहीं तो plenary exam में आप किसारी किसारी मेहनत बिकार हो जाएगी इस दो महीने में आप क्या करेंगे जो इतने दिनों तक पढ़ते आए है इन चीजों को जो आपके पास आपने notes बनाया है उसको आप revise करेंगे हलो, मैं विवेक पांडे मैं जमशेदपूर का institute BREAM IS का director हूँ ये institute जमशेदपूर की UPSC civil services exam preparation कराने वाली एक leading institute है मैं students को general studies और psychology optional पढ़ाता हूँ अब मैं on academy पर live भी पढ़ाता हूँ आप मुझसे वहाँ भी पढ़ सकते है on academy पर आपको structured course मिलते है आपको doubt clearing session मिलते है और आपको weekly quiz भी मिलते है और पूरे के पूरे course के बाद एक mega quiz भी मिलता है on academy पर इंडिया के top educators available है on academy पर fee में 10% discount लेने के लिए आप मेरे referral code vivek.jsr20 का use कीजिए ना órपक है पिंडिया काफ प्रेश प्रेश ंप